हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप सब ठीक होंगे। फ्रेंड्स, आज जो मैं बताने जा रही हूँ ये है जायफल। जायफल जो है मसालों में यूज़ किया जाता है जायफल का, और जायफल जो है ना हमारे चेहरे के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। पुराने ज़माने से जायफल का यूज किया जा रहा है और ये हमारे चेहरे पे जितनी भी झाइयों की प्रॉब्लम होती है, हमारे चेहरे पे जितने भी दाग धब्बों की प्रॉब्लम होती है, उन्हें ठीक करने में बहुत अच्छी हेल्प करता है। तो आज मैं बताऊंगी जायफल को किस तरह से यूज़ करने से आपके चेहरे की jhaiyan, daag dhabbe दूर होंगे, साथ में अगर पिंपल्स की प्रॉब्लम है तो वो भी ठीक हो जाती है। तो चलिए देखते हैं इस रेमेडी को बनाना कैसे है, लगाना कैसे है। और झाइयों की अगर आपके चेहरे पे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है तो आप इस रेमेडी को यूज़ कर सकते हैं, इससे आपके चेहरे की झाइयाँ भी ठीक होने वाली है। तो चलिए लगाते हैं इसे और बनाते हैं कि इस रेमेडी को किस तरह से बनाना है, किस तरह से लगाना है, वो देख लेते हैं। तो यहाँ पे इस रेमेडी को बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे केसर का यूज़ किया है। केसर जो है ना हमारे चेहरे के लिए बहुत ज़्यादा अच्छी होती है, हमारे रंग को निखारती है, हमारे चेहरे पे बहुत अच्छा Glow लाती है। तो यहाँ पे मैंने थोड़ी सी केसर ली है, इसके अंदर मैंने कच्चा दूध डाला है। तीन से चार चम्मच कच्चा दूध लेना है। दूध आपको गर्म नहीं लेना है, इस बात का ध्यान रखना है, आपको कच्चा दूध ही लेना है। और लेके आपको इस केसर को इसके अंदर छोड़ देना है कम से कम दस से पंद्रह मिनट के लिए, ताकि हमारी जो केसर है इसके गुण इसके अंदर दूध के अंदर आ जाए। तो आप देख सकते हैं मैंने इसे पंद्रह से बीस मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ दिया और केसर ने अपना रंग छोड़ना स्टार्ट कर दिया है। और केसर जो है ना इसके अंदर जब मिक्स होती है खुशबू बहुत अच्छी आती है इस दूध के अंदर। तो केसर अच्छे से भीग चुकी है, तो आपको इसके अंदर छोड़ देना है केसर को कम से कम बीस मिनट के लिए। आप चाहें तो इसे आधे घंटे के लिए भी छोड़ सकते हैं। उसके बाद इस दूध का यूज़ करें। तो उसके बाद आपको क्या करना है, जायफल लेना है। जैसे कि मैंने बताया जायफल हमारे चेहरे के पिंपल्स को दूर करता है, झाइयों को दूर करता है, दाग धब्बों को दूर करता है। तो आपको अच्छे से जायफल को लेना है, धो करके साफ कर लेना है। पानी से थोड़ा सा धो लीजिए, आप चाहें तो अगर आप कपड़े से साफ कर सकते हैं तो कपड़े से साफ कर लीजिए। उसके बाद आपको ये जो जायफल है दूध के अंदर डुबो देना है। जितना दूध मैंने लिया है उतना ही दूध लें ताकि जायफल अच्छे से इसके अंदर डूब जाए। और उसके बाद आपको छोड़ देना है कम से कम दो तीन घंटे के लिए। मैंने यहाँ पे दो तीन घंटे के लिए भिगो दिया था जायफल को, आप देख सकते हैं। जब आप जायफल को दो से तीन घंटे के लिए भिगो देंगे दूध के अंदर तो ये काफ़ी सॉफ्ट भी हो जाता है। और इसको यूज कैसे करना है आगे वीडियो में मैं आपको बताऊंगी। तो आपको क्या करना है, एक इस तरह का पत्थर ले लेना है। आपके पास अगर चंदन घिसने वाला पत्थर है तो आप वो चकला भी बोलते हैं उसको, वो आप ले सकते हैं, या फिर इस तरह का अगर आपके घर के अंदर है तो आप इस तरह का भी पत्थर ले सकते हैं।
अब इसके अंदर आपको तीन से चार चम्मच दूध लेना है थोड़ा थोड़ा और थोड़ा थोड़ा दूध लेना है, आपको भर भर के चम्मच नहीं लेना है। आधा आधा चम्मच करके आप थोड़ा थोड़ा दूध लें इसके अंदर। जो हमने जायफल भिगोया था दूध के अंदर, वही दूध लेना है। और थोड़ा दूध लेके इसके अंदर से जायफल जो हमने भिगोया था वो ले लेना है। और वो जायफल जो सॉफ्ट हो चुका है, जायफल दूध के अंदर हमने भिगोया था, उसी जायफल को घिसना है इस दूध के अंदर। तो जैसे जैसे आप घिसेंगे ना तो ये जायफल के जितने भी गुण हैं इस दूध के अंदर आ जाएंगे। तो आपको कम से कम 10 से 15 मिनट के लिए घिसना है। तो मैं 10 से 15 मिनट के लिए अच्छे से इसे घिसूंगी ताकि ये जायफल है, इसके गुण इसके अंदर आ जाएं दूध के अंदर। तो आप इस तरह से घिसेंगे ना तो बहुत अच्छा ये थोड़ा सा डार्क होने लगेगा। कलर जो है इस दूध का आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से डार्क हो रहा है। तो घिसते रहिए थोड़ी देर के लिए। तो मैं इस तरह से घिसूंगी और आपको ये रेमेडी ज़रूर बना के अपने चेहरे पे लगानी है। आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से घिसेंगे तो ये जायफल के गुण इसके अंदर दूध के अंदर आ जाएंगे। उसके बाद कम से कम पंद्रह मिनट आपको इस तरह से घिसना है। उसके बाद जायफल को आप साइड में रख दीजिए, आप उसे साइड में रख दें और फिर कभी यूज़ जैसे आप रोज़ करते हैं तो आप रोज़ भी कर सकते हैं इस तरह से। और उसके बाद जो हमने ये दूध बनाया है जायफल का, इसको एक बाउल के अंदर डाल लेना है। तो मैंने यहाँ पे खाली बाउल लिया है कांच का और इसके अंदर मैं ये जो जायफल का दूध है इसी को मैं इसके अंदर डालूंगी। और थोड़ा-थोड़ा करके ले सकते हैं तो ले लीजिए आप, अच्छे से इसे डाल लीजिए कटोरी के अंदर। आपके पास प्लास्टिक की कटोरी है या फिर कांच की कोई भी कटोरी है उसके अंदर डालना है आपको, स्टील की कटोरी का यूज़ नहीं करना है। और फ्रेंड्स आज जो मैं वीडियो बता रही हूँ, अगर ये वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आए ना तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो आपको इसके अंदर सारा दूध डाल देना है। उसके बाद आपको पूरे चेहरे पे इसे लगाना कैसे है वो भी बताऊंगी वीडियो में। तो आपको इसे अच्छे से इस कटोरी के अंदर डालना है, इसके अंदर और कुछ भी नहीं डालना है। और इस दूध को अच्छे से मिक्स कर लेना है। आप देख सकते हैं थोड़ा सा डार्क हो चुका है ये दूध जो है। अब इसे आपको लगाना है पूरे चेहरे पे। आप इसे रोज़ लगाएंगे तो इससे भी आपके चेहरे पे बहुत फ़र्क पड़ेगा। आपके चेहरे की झाइयाँ ठीक होगी, daag dhabbe ठीक होंगे, साथ में पिंपल्स है तो वो भी ठीक हो जाएंगे। तो आपको पूरे चेहरे पे इसे लगा लेना है, अच्छे से पूरे चेहरे पे लगाना है। और इसे लगाने से पहले अपने चेहरे को अच्छे से साफ कर ले, उसी के बाद लगाएं। और पूरे चेहरे पे मैं हाथों से लगा रही हूँ, इस तरह से लगाना है। और लगा करके आपको छोड़ देना है। आप चाहें तो कम से कम इसे लगा के रखें एक एक से डेढ़ घंटे के लिए तो आपको लगा के रखना ही है, ताकि ये जो दूध है ये अपना काम करे आपके चेहरे पे। तो आप इसे कम से कम एक घंटे के लिए लगा के रखें। तो मैं इस तरह से पूरे चेहरे पे लगा रही हूँ और लगा करके छोड़ देना है आपको। और एक घंटे के बाद आपको अपने फेस को वॉश कर लेना है। तो पूरे चेहरे पे लगाइएगा आप इसे और लगा करके एक घंटे के बाद अपने फेस को वॉश करें। इससे आपके चेहरे की जितनी भी झाइयाँ हैं या फिर आपके चेहरे पे जितने भी पिंपल्स हो गए हैं वो भी ठीक हो जाएंगे। साथ में दाग धब्बे हैं अगर पिंपल्स के तो वो भी ठीक होंगे। जब आप पूरे चेहरे पे लगा लें अच्छे से, उसके बाद हल्के हल्के हाथों से मसाज ज़रूर करें। ज़ोर ज़ोर से रगड़ना नहीं है, हल्के हल्के हाथों से आपको मसाज करनी है ताकि ये जो जायफल का दूध है हमारे चेहरे पे अच्छे से लग जाए। तो हल्के हल्के हाथों से आपको ऊपर की तरफ मसाज करके इस दूध को लगा के छोड़ देना है। इस बात का ध्यान रखें, मसाज आपको हल्के हल्के हाथों से करनी है। आंखों के आसपास जहाँ पे jhaiyan हो जाती है वहाँ पे भी इसे लगाएं और अपने पूरे चेहरे पे लगा के इसे छोड़ दीजिएगा। तो इस रेमेडी को यूज़ कीजिएगा। आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।